नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि घर पे ओपरेशन कैसे किया जाता है जी हाँ आप में से ऐसे लोग जो घर पे ओपरेशन करना चाते हैं और जो भी ये लुटे रे पैसे खाने वाले जो भी डॉक्टर होते हैं उनसे अपने आपको बचाना चाहते हैं तो आपको कसम है कि ये वीडियो आप एंड तक जरूर देखिए वीडियो के एंड में मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताऊंगा कि कैसे आप घर पे आउपरेशन कर सकते हैं और अपने लाखो करोडो रुपए उन लुटेरे डॉक्टरों से बचा सकते हैं आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार आएं हैं कभी पस हो जाता है ट्यूमर हो जाता है या कोई न कोई जिसे हरनिया हो जाता है डिस्क खसक जाती है घुटना, किड्नी, लीवर, हार्ट, ब्रेन इन सब के कुछ न कुछ ऑपरेशन होते हैं उसके लिए जब हम डॉक्टरों के पास जाते हैं तो वो लुटेरे डॉक्टर हमें बोलते हैं हजारो रुपए, लाखो रुपए, करोडो रुपए और हजारो लाखो करोडो रुपए लेने के बाद भी कभी ठीक सा ऑपरेशन करते हैं कभी नहीं करते कभी इस तरह की चीजें वो अपने आपके पेट में छोड़ देते हैं फिर इसके बाद जहरीली दवाईयां खिला-खिला के हमारे शरीर को बरबाद कर देते हैं तो आपका शरीर बरबाद नहों उसके लिए आज मैं आपको घर पे ही आप कैसे ऑपरेशन करके अपने लाखो करोडो रुपए उन लुटेरे डॉक्टरों से बचा सकते हैं वो बताने आया हूँ मेरा तो ये कहना है कि जितने भी डॉक्टर होते हैं वो पढ़ाई करने से लेके डॉक्टरी करने तक उनके दिमाग में केवल पैसे होते हैं पढ़ते समय, सोते समय, बातरूम जाते समय मेरा तो बोलना है वो बातरूम भी जाते हैं ताकि उन्हें पैसे मिल सके तो इतने ज़्यादा लालची हमारे देश के ये सारे डॉक्टर हो गए हैं अब आपको कैसे ऑपरेशन करना है पहले मैं उसकी थेरी बताता हूँ और फिर मैं आपको उसका प्रैक्टिकल करके बताऊँगा सबसे पहले कोई भी ऑपरेशन करने के लिए समझ लीजिए कि ये आपकी एक स्किन है और आपको स्किन के अंदर लाइपोमा, गाठ या फिर हरनिया ऐसी कोई भी बिमारी हुई है ये उपरेशन बहुत ही आसान होते हैं 100-200 रुपे में हो जाते हैं इसके लिए आपको लाखो करोडो रुपे खर्च करने की जरुरत नहीं है तो ये स्किन है तो आप क्या कीजिए सबसे पहले कि आप आपकी सबस ये स्किन है उस स्किन पे इस तरह का आप कॉटन ले लीजिए ये कॉटन आप मेडिकल शॉप से 15-20 रुपे का ले सकते हैं या आपके घर पे जो रजाई होगी उसके जो कापोस या पुराने कपड़े होंगे वो भी ले सकते हैं उसे लेके आपको इस तरह से उसे साफ करना है इस तरह के बहुत सारे मार्केट में सोल्यूशन मिल जाते हैं जैसे कि क्लोरोकसीडिन, गुलूकानेट नाम का ये सोल्यूशन है या फिर सेवलोन, बीटाडिंग जैसी चीजे भी 10-10, 5-5 रुपे में डिटॉल तो मिली जाता है उसको इस पे ऐसे आप लगा लीजिए इस कॉटन पे इस तरह का कुछ हो जाएगा और इस स्कीन को आप ऐसे साफ कर दीजिए ऐसे आपने साफ कर दिया साफ करने के बाद फिर आपको सिंपल सी बात है इस तरह का कुछ ब्लेड लेना है और ब्लेड लेने से पहले एक बात मैं बोलना भूल गया कि आपको इस चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि मैं आपको और आगे बता सकूँ तो इस तरह की कुछ इंजेक्शन आएंगे जिसको की एनिस्थिशिया बोल का इंजेक्शन बोलते हैं वो आप इंजेक्शन ले लीजिए उसे ऐसा खोलिए कई बार ये 5-10 रुपए की चीज़े मिलती हैं इसके लिए आप लाखो रुपए की खर्च करेंगे और ये जो एसे आपकी स्कीन होगी उसमें आप थोड़ा सा ऐसा कुछ डाल के अंदर हलका सा पेन होगा थोड़ा ज़ादा अंदर चला गया तो थोड़ा सा ऐसे ही अंदर जाए जादा अंदर न जाए और वहाँ पे उसे भूल का injection डाल दीजे अब देखी चीटी काटती है जितना दर्द होता बस उतना ही दर्द इसमें होता उसके लिए उन लुटेरे डॉक्टरों को इतना पैसा देने की जरूरत आपको है नहीं ठीक फिर यह आप अंदर डाल ले के ब इस तरह की ब्लेड आती है मेडिकल बिलेड 15-20 रुपए की वो ली लीजे या आपके घर पे जो दाड़ी बनाने वाली ब्लेड है वो भी ले सकते है और उस ब्लेड से लेके वो भी जो जगह उसको ऐसे हलका सा आप देखेंगे तो ऐसे करके उसे काट दीजे थोड़ा सा बड़ लाखो करोडो रुपए आपके बच जाएंगे और ये पेन कोई बहुत बड़ी बात है नहीं हलका सा तुरह दर्द होता है उसको ऐसे काटने के बाद आप क्या कीजिए कि इस तरह की कैचिया आपको मिलती है जो आराम से 10-15 रुपए या मेडिकल कैची वो जो भी चीज आपकी वहाँ पे हरनिया है तो उसको एक साइड से ऐसे पकड़ लीजिए ऐसे पकड़ के और इस कैची से उसको ऐसे करके काट दीजिए काट के निकाल के फिर उसको फेक दीजिए फेकने के बाद बहुत ही सिंपल सी चीज है कि फिर से इस तरह का जो आपको मैंने पाफ कर लीजिए और ऐसे जो ये सुई मिलती है इस तरह की जो सुई होती है इसको सुचरिंग के लिए मतलब सिलने के लिए यूज करते हैं तो नीडल होल्डर जो होता है उससे पकड़ लीजिए और कैसे सुचरिंग करते हैं वो भी मैं आपको प्रैक्टिकल बता देता हू ताकि आपके लाखो करोडो रुपए बच सके उन लूटे रे डॉक्टरों से क्योंकि आज मार्केड में हर कोई केवल लूटने के लिए बैठा है हर कोई केवल पैसा खाने के लिए बैठा है तो इस तरह से इसको आप ऐसे अंदर देखिए ये डालेंगे ठीक है डालने के बाद इसको निकाल के सिल देंगे और निकाल के सिलने के बाद बस वहाँ पे सुचरिंग हो गई 15-20 दिनों के लिए उसको रखिए इसके बाद चाहिए तो आप चेंज कर सकते हैं और आप देखेंगे कि एक महिने के अंदरी आपकी जो भी बिमारी थी जो भी ऑपरेशन था सक्सेसफूल हो गया बहुत ही आसान चीज़ा आप घर पे कर सकते हैं इसके लिए कोई भी डॉक्टर के पास आपको जाने की जरुरत है नहीं आराम से 200-300 रुपे में आप अपना ऑपरेशन कर सकते हैं यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर कीजिए और 550 लोगों के साथ शेयर जरूर कीजिए ताकि लाखों करोडों लोगों के पैसे बच सके, जिन्दगी बच सके मेरा काम है लोगों को घर पे ऑपरेशन और घर बैठे ही मोटापा, अर्थ्राइटी, जिलाज, जादूई नुस्खे, संजीवनी बूटी ये सब बता बता के उनकी बिमारियों को जर्चे ठीक कर देना धन्यवाद, कमेंट, लाइक, सब्सक्राइब जरूर कीजिए नमस्कार, आपने बोलाओगा ये क्या नोटन की है आईरवित की वीडियोज बताते थे, अभी घर पे ऑपरेशन करना कैसे चालो हुए ये वीडियो उन लोगों की लिए था, जिनको ये लगता है कि दुनिया में हर कोई उन्हें लूटने ही बैठा है जी हाँ, ऐसे बहुत सारे कमेंट है, ऐसे आपको बहुत सारे वीडियोज देखने मिलेंगे, जिसमें लोग बड़े-बड़े क्लेम करते है घर बैठे एक दिन में घुटना दर्द ठीक, एक रात में आपके बाल लंबे हो जाएंगे, बस चार घंटे में कैंसर ठीक, ये जादूई गोली खाली तो जिन्दगी बर बुड़ापा नहीं आएगा पंदरा दिन में तोंद गायब, और ऐसे लोग कभी भी आपको अपनी तोंद दिखाएंगे नहीं, एक उन लोगों के लिए था, दूसरा ये वीडियो उन लोगों के लिए जिनको लगता है कि हर कोई उन्हें लूटने ही बैठा है, दुनिया का हर डॉक्टर लूटने बै लिए किसान अगर खेती करा तो लूटने के लिए, उनके दिमाग में ये चीज बैठा गई कि दुनिया में हर चीज केवल उनका पैसा लेने के लिए उन्हें लूटने के लिए बैठे हैं, और वो हर चीज घर बैठे हुए सब ठीक कर लेंगे, इस तरह के भी कई प्राणी से चीजे दिखती हैं, पहली बात होता ये है कि आपको पता नहीं कि वो जो वेक्ती बता रहा है वो qualified है कि नहीं, नंबर एक, और वो जो भी information दे रहा है, ना उसने आपके शरीर को देखा है, ना आपकी उसको proper detail history बता है, वो जो भी नुसका बता रहा है, क्या वो आपके लिए suitable है कि नहीं, उस चकर में हम वो उपाय करना चालू कर देते हैं, घर पेट है, पानी का animal लिए जा रहा है, पेट साफ हो गया बहुत अच्छा है, या पानी पीबी के गले में डालके उल्टी कर रहे है, वो temporary relief मिल जाता है, बट long term में जब या आपके शरीर का सत्याना सोना चालू होता है, तब समझ में आता है कि कितनी बड़ी आपने गलती की, कोई भी डॉक्टर, अब सिंपल सी बात, आप operation घर पे भी कर सकते हैं, इस तरह कि चीजे कटवट कर गे, आपको अगर मैं advice दू कि आप घर पे operation कर लें, आप करेंगे, आप उन्हें कि पागल हो क्या दिमाग विमाग कुछ है कि नहीं, या दिमाग सनग गया है आपका, क्यूं? क्यूंकि जो भी वेक्ति या जो डॉक्टर आपको operation करता है, वो एक skill उसके पास होती है, कि कहीं भी अगर आपको operation कर रहा है, तो वहां की जो muscles, muscle origin कैसा है, bone का origin कहाँ पे है, nerves कैसे जाती है ligament, tendon, blood supply, वहां पे कैसा है, ठीक है, उस चीज को कैसे बचा के operate करना है, ठीक, और कई बार ये सब होने के बाद भी हम देखते हैं कि कई सारे human errors होते हैं, कई बार cases successful होते हैं, कई बार नहीं होते हैं, तो कोई वेक्ति अपने जिन्दगी के 10, 20, 25, 30, 50 साल डालके कोई एक skill स लिखता है, वो जो आप से charges लेता है, वो आपकी तकलिफ को ठीक करने के लिए जो उसने skill सीखी है, उस चीज के लिए होता है, ना कि लूटने के लिए, सेम यही चीज जब हम patients को बोलते हैं कि भाई, आपको acidity हो रही है, आप पंच कर्म में woman नाम की जो चिकिस्सा है, वो क चीज घर पे हो सकती है, वो आप बहुत बड़ी गलत family में हो, और कई बार ऐसा होता है कि ऐसे कई patients मिलते हैं, जो 15 साल, 20 साल, इस तरह की उत्पडांग चीजे करकरके अपने शरीर का सत्यानास कर लेते हैं, लैसुन खाना है कि नहीं, पता नहीं, बस लैसुन हार्ट के लि हार्ट, एसिडिटी, किड्नी, नीवर, इन सब का सत्यानास किये जा रहें, अब मेरे पास ही कई patients हैं, जो बोलते हैं कि गुड़ तो अच्छा होता है, तो सब में चलता है, तो diabetes है, गुड़ निप्टार है, लीवर खराब है, गुड़ निप्टार है, दही probiotic होता है, तो लिए लगाया है, तो बेटर होगा कि आप कोई भी चीज जो कर रहें, उसके पहले professional advice ले लिजे, वहना आपको YouTube पे ऐसे बहुत सारे वीडियो, ऐसे बहुत से comment मिल जाएंगे, अच्छा, तो आप चाहते हो कि आपके clinic पे आके हम आपको अपना पैसा दे दे, ताकि आप हम डाइग्नोस करेगा, डाइग्नोस करने के बाद अब एक ही बीमारी के ऊपर हजारों आउश्यदियां होती है, उसमें से कौन सी दवा, कितने समय के लिए, कितने दिन के लिए, किन चीजों के साथ लेना, वो एक skill होती है, उसको सीखना पड़ता है, इसलिए कोई भी डॉक यही केवल एक्सपरिमेंट करकरके अपने शरीर का सत्यानास करते रहते हैं, तो यह वीडियो केवल समझाने के लिए था, ना कि घर पे आपको अबरेशन दिखाने के लिए, कि जो चीजें जिस एक्सपर्ट को आती है, उसके द्वारा ही कराईए, घर वेटे अपने शरीर को गिनी पिक मत बनाईए, कि बस एक्सपरिमेंट पे एक्सपरिमेंट किये जा रहे हैं, और बीमारी इतनी थी, इतनी सी थी, फिर उसको बढ़ा बढ़ा के लेसुन खाखा के अलसर कर लिया है, मेती खाखा के ब्लीडिंग डिसॉर्डर पैदा हो गया, पाइल्स हो गया, तब या पानी पी पी के जब डाजेशन पूरा खराब हो गया है, तब डॉक्टर के पास जाना, उमीद समझ में आया होगा, कि कोई भी दवा खुद से लेना, कोई भी ओपरेशन खुद से करना, या बस कोई भी चीजपंच कर्म के नाम पे पानी का एनिमा ले रहे हैं, प बिल्कुल बिंदास किसी डॉक्टर के पास मत जाईए, किसी डॉक्टर को एक पैसा मत दीजे, अपना सारा पैसा आप इग्दम अच्छे से सेव करके रखिए, और जितनी भी बिमारियां है, ऐसी डिटी या फिर घुटने का ओपरेशन है, लीवर का ओपरेशन है, हार्ट है, हर चीज के लिए एक स्पेशिलिस्ट वेक्ती होता है, बेटर कि हम उनकी सर्विस लेके अपनी बिमारियों को ठीक कर ले, और हम जिस चीज में स्पेशिलिस्ट है, सपोस्थ कि कोई एक लॉयर है, या कोई एक बंदा है, जो कि स्पोर्ट्स खेलता है, वो क्रिकेट खे बनने में, ऐसे कोई सिक्षक है, तो वो डॉक्टर के पास जाएगा, इलाज लेगा, अपने आपको ठीक कर कि पूरा फोकस टाइम एफर्ट किस में डालेगा, एक अच्छा टीचर बनने में, या एक कोई डॉक्टर है, जिसको कपड़े अच्छे चाहिए, तो वो घर जरा दिन में तोंद गयाब कर ले, दो दिन में बाल लंबा कर ले, इन चकरों में मत फसिये, केवल और केवल आपके शरीर का सत्यानास होगा, और इसके बाद भी अगर आपको लगता है घर बैठे कैसे ऑपरेशन करें, तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताईए, आगे में आपको और भी बड़े से बड़े ओपरेशन आप घर बैठे कैसे कर सकते हैं, वो आपको मैं समझाओंगा, ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताए, तब तक के लिए स्वस्त रहें, मस्त रहें